Hello everyone, welcome to Mathematics Lovers Academy. तो फ्रेंड्स, लास्ट के वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एट को कंप्लीट सॉल्व कर लिया है। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि डिफरेंशियल इक्वेशन का है। एक्सरसाइज जो हम लोगों की चल रही है, क्वेश्चन नंबर नाइन है। देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें क्या दे रखा है, y into d x plus x log y upon x d y minus two x into d y equals to zero. ठीक है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो देखिएगा लास्ट तक देखिएगा। यहाँ से शुरू करते हैं। यही क्वेश्चन दे रखा है, y d x plus x log y upon x d y minus d x minus two x d y equals to zero. ठीक है, यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम d y over d x की वैल्यू को फाइंड करेंगे। ठीक है, d y over d x की वैल्यू को कैसे फाइंड करेंगे, देखो यहाँ से डी एक्स है, बाई डी एक्स को इसी साइड में रखा है। ठीक है, और बाकी इस पूरे फंक्शन को इक्वल के बाद में भेज दिया। ठीक है, और यहाँ भी देखिएगा डी वाई है और यहाँ भी, और इस डी वाई को कॉमन ले लिया। ठीक है, अब क्या करेंगे, डी एक्स को इसके डिनोमिनेटर में भेज देंगे तो d y over d x equals to y upon ये पूरा फंक्शन मिल जाएगा। इसे हम बोल देंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब देखिएगा हमें चेक क्या करना है, हमें चेक करना है कि जो फंक्शन है ये होमोजीनियस है अथवा नहीं है। ठीक है, होमोजीनियस चेक करने के लिए हमने इस पूरे फंक्शन को क्या किया, एफ एक्स वाई सपोज कर लिया। ठीक है, एफ एक्स वाई क्या हो जाएगा, y upon two x minus x log y upon x. ठीक है, अब होमोजीनियस चेक करने के लिए क्या किया जाता है, एक्स के प्लेस पे लेमडा एक्स एंड वाई के प्लेस पे क्या किया जाता है, लेमडा वाई पुट कर दिया जाता है। ठीक है, तो देखो हमने क्या किया, एक्स की जगह पे लेमडा एक्स लगा दिया और वाई की जगह पे लेमडा वाई, हर जगह पूरे फंक्शन में लगाएंगे। देखो ऊपर बनेगा लेमडा वाई, यहाँ से two lambda x lambda x, और यहाँ से देखिएगा ये तो कैंसिल आउट ही हो रहा है। ठीक है, ऊपर से लेमडा और यहाँ भी एक लेमडा है और यहाँ भी, यहाँ से लेमडा कॉमन लेंगे तो लेमडा ऊपर से और यहाँ से टोटल लेमडा जब कॉमन लेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, means lambda to the power zero लिखा जा सकता है। ठीक है, इस पूरे फंक्शन को ऑब्जर्व करिए, यहाँ से लेमडा लेमडा कैंसिल हो गया, इस टोटल फंक्शन को ऑब्जर्व करिए, जे एफ एक्स कामा वाई ही है। ठीक है, इसे इक्वेशन अगर ए मान दिया जाए तो इक्वेशन ए में ऑब्जर्व करिए जे एफ एक्स वाई ही निकल के आ गया और यहाँ पे लिखा जा सकता है lambda to the power zero, और कहीं पे भी f lambda x comma lambda y है। ठीक है, और वो निकल के आ जाए lambda to the power zero f x comma y. ठीक है, और यही क्या होता है, यही होमोजीनियस फंक्शन की डेफिनेशन होती है। ठीक है, और जी यहाँ पे लेमडा टू द पावर क्या है, डिग्री होती है, कोई भी होमोजीनियस फंक्शन है इसकी डिग्री, इसकी डिग्री जीरो है, तो ये फंक्शन क्या है, होमोजीनियस फंक्शन है। यहाँ से प्रूव हो जाएगा, therefore the given differential equation is a homogeneous equation, means जो डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखा है वो कैसा है, होमोजीनियस है। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए y अपान एक्स को क्या करेंगे, हम b सपोज कर लेंगे, ठीक है। Y अपान एक्स को b सपोज किया, यानी कि हमें यहाँ से y equals to b x मिल जाएगा, y equals to b x मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम dy over d x की वैल्यू निकाल सकते हैं जो कि आएगी जे वैल्यू, ठीक है। चाहो तो इसे लर्न कर लो, नहीं तो इसे फर्स्ट और सेकेंड फंक्शन के हिसाब से इसका जो है डिफ्रेंशिएशन किया जाएगा तो यही जो है वैल्यू फाइंड हो जाएगी, ठीक है। इसको लर्न कर लीजिएगा, बहुत ही सिंपल होता है, b plus x d v over d x, ठीक है। अब क्या करेंगे, जहाँ पे dy over d x है वहाँ पे इस वैल्यू को डाल देंगे और जहाँ पे y अपान एक्स है वहाँ पे b डाल देंगे, ठीक है, या y equals to b x, एक ही बात है, ठीक है। तो देखिएगा इन वैल्यू को सब्सटीट्यूट करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, b plus x d v over d x equals to y upon था, y की जगह पे बी एक्स डाल दिया, टू एक्स माइनस, इस टाइप से जो है हमें फंक्शन मिल जाएगा। अब थोड़ा सा सॉल्व करना है, देखिएगा यहाँ से बी एक्स, अगर b को देखो यहाँ भी एक्स है, यहाँ और यहाँ टोटल कॉमन लेकर कैंसिल हो जाएगा, मीन्स हमें मिलेगा b upon two minus log b। अब इस b को इस साइड में शिफ्ट करेंगे तो माइनस का हो जाएगा, देखिएगा माइनस का आ गया, ठीक है। अब कैसे सॉल्व करेंगे, b माइनस इसकी मल्टीप्लाई यहाँ होगी, ठीक है, तो मिलेगा b minus two b plus b log b upon, अब देखो b माइनस टू बी क्या होगा, माइनस बी, मीन्स मिल जाएगा b log b minus b, ठीक है, जो फंक्शन मिल गया। अपान में क्या है, टू माइनस लाग बी। यहाँ से एक मेथड यूज होता है जो कि होता है सेपरेशन ऑफ वेरिएबल का, ठीक है। सेपरेशन ऑफ वेरिएबल क्या होता है, dv के साथ में हमें b का फंक्शन चाहिए होता है, dv के साथ में b का फंक्शन आना चाहिए और dx के साथ में x का फंक्शन आना चाहिए, ठीक है, और फिर उसका इंटीग्रेशन कर लेंगे। अब देखिएगा जे टोटल, इस टोटल फंक्शन को ऑब्जर्व किया जाए, जे किसका फंक्शन है, b का फंक्शन है, है ना। इसको dv के साथ में लाना है तो इसकी मल्टीप्लाई ऊपर करा देंगे और जे इसके डिनोमिनेटर में, तो इस टाइप से मिल जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ से समझने वाला इसमें एक स्टेप जो है मेन है, यहाँ पर जे स्टेप, इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो काफ़ी दिक्कत आएगी। तो देखो इसे टू को, टू को क्या लिख लिया गया, वन प्लस वन, टू को क्या लिख लिया, वन प्लस वन, ठीक है, और माइनस लाग बी। अब देखो इस वन के नीचे इस टोटल फंक्शन को एक बार लिख लिया, फिर एक बार इस वन माइनस लाग बी के बीच में इस टोटल फंक्शन को लिख लिया तो हमें जे फंक्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखो माइनस कॉमन ले लेंगे तो वन माइनस लाग बी और one minus log b cancel out हो जाएगा, यानी यानी कि हमें वन अपान बी ही मिल जाएगा। अब क्या करेंगे, अब यहाँ से इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन अलग होगा और इसका अलग होगा, साथ में डी वी यहाँ पे आ जाएगा और डी वी यहाँ पे इस टाइप से इधर भी करेंगे तो हमें जे फंक्शन मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिएगा आगे बढ़ते हैं, ये मिल गया। अब यहाँ से देखिएगा, यहाँ से हम लाग बी माइनस वन को टी सब्सटीट्यूट करेंगे तभी इसका इंटीग्रेशन कर पाएंगे। इसका तो डायरेक्टली देखो लाग बी हो गया, इसका लाग एक्स हो गया और एक constant of integration log c add कर दिया, जो क्या है कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है, ठीक है, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है। अब देखिएगा यहाँ से जब लाग बी माइनस वन को टी सब्सटीट्यूट करेंगे तो इसका क्या किया जाता है डिफ्रेंसिएशन, तो इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे मीन्स डी वी अपान बी। देखो भाई लाग बी का क्या हो गया वन अपान बी हो गया और वन का जीरो, ठीक है, और इसका जब टी का करेंगे डी टी अपान, भाई देखो समझिएगा लाग बी माइनस वन, इसको हमने क्या किया टी सपोज कर लिया, लाग बी का क्या हो गया वन अपान बी, ठीक है, बी का भी करेंगे डी वी, है ना, वन का जीरो और इस साइड में क्या हो जाएगा डी टी हो जाएगा, यानी कि one upon D V, one upon B और डी वी की जगह पे कितना लगाना है डी टी लगाना है। देखो one upon B D V की जगह पे कितना लगा देंगे डी टी, है ना, और इसको हमने टी सपोज किया है तो कितना मिल जाएगा one upon T D T मिल जाएगा फाइनली, देखिएगा, ठीक है, जो यहाँ से क्या मिल जाएगा D T upon T minus log B. और कहीं पे भी एक लाग की प्रॉपर्टी होती, कहीं पे भी log m plus log n लिखा है तो उसे लिखा जा सकता है लाग एम एन लिखा जा सकता है। इस प्रॉपर्टी का यूज यहाँ पे किया गया, log m plus log n तो क्या हो गया लाग एम एन, इस टाइप से हो गया। अब देखो वन अपान टी का लाग टी हो गया और हमने टी किसको सब्सटीट्यूट किया था इस टोटल फंक्शन को, है ना, इस टोटल फंक्शन को टी सब्सटीट्यूट किया था, वापस से वैल्यू डाल देंगे और बी की भी वैल्यू डाल देंगे, बी की वैल्यू क्या है वाई अपान एक्स, ठीक है, टोटल हमारा वाई और एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, इस टाइप से। अब देखिएगा यहाँ से जो हमारा हो गया लाग टी और लाग टी, टी की वैल्यू थी लाग बी माइनस वन और बी की वैल्यू क्या है y upon x minus one, और यहाँ से क्या है जे वाला है लाग वाई अपान एक्स, यहाँ लिखा है लाग, अगर कहीं पे भी एक लाख की प्रॉपर्टी और होती है log m minus log n लिखा है, प्लस मान ले में तो इंटू हो जाता है, अगर माइनस में है तो उसे लिखा जा सकता है लाग एम अपान एन, ठीक है, इस प्रॉपर्टी का यूज हुआ है यहाँ पे। देखिएगा इसे सपोज करते हैं टोटल एम है और जे एन है तो लाग एम अपान एन तो जे फंक्शन मिल जाएगा। यहाँ से एंटी लाग लेंगे तो लाग से लाग कैंसिल आउट हो जाएगा, मीन्स हमें मिलेगा, देखो इसको ऊपर भेजेंगे तो एक्स अपान वाई हो जाएगा, है ना, x upon y log y upon x minus one equals to c x हो जाएगा। वाई की मल्टीप्लाई इस साइड में करा देंगे और एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, तो हमें क्या मिल मिल जाएगा लाग वाई अपान एक्स, ठीक है, log y upon x minus one equals to c y, यही क्या बन जाएगा, ये इसका सोल्यूशन बन जाएगा जो डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखा था। तो this is the required solution of the given differential equation. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, ज़्यादा टफ नहीं कर सकते, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। तो आई होप समझ आ गया होगा। इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करेंगे जो भी आएगा, ठीक है।
तो तब तक के लिए आप लोग सीखते रहिएगा और प्रीवियस वीडियोज़ भी देखिएगा, वहाँ से बहुत कुछ सीखने को आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन नंबर 10। और वीडियो अच्छा लगा है लाइक करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। तो ठीक है, थैंक यू एवरीवन।